असलाम अलेकु मैं हूँ राजर सरोर सुहेब and welcome to another video of corona updates जहां पे हम आपको तमाम updates दे रहे हैं related to this pandemic जो कि पुई दुनिया के अंदर फैल चुका है आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो कि financial crisis जो है globally face किया जा रहा है चाहे वो US हो चाहे वो चाहे वो European countries हो और इवन आने वाले दिनों में पाकिस्तान भी बहुत बड़े financial challenges है उनको face करेगा तो इस वीडियो में हम आपको एक overview देंगे कि किस तरीके से मुखलिफ economies जो है उन पे effect पढ़ा है coronavirus का सबसे पहले हम देखेंगे जो एक global impact पढ़ा है coronavirus का on different economies और इसमें US जो है उसकी economy को एक बहुत बड़ा धचका मिला है 1987 के अंदर हमने देखा सबसे पहले कि वहाँ पे बहुत बड़ा recession आया उसके बाद 2008 के अंदर भी एक recession आया और अब 2020 के अंदर ये जो recession आ रहा है इसको प्रडिक किया जा रहा है कि आज तक का सबसे बड़ा recession होगा Thursday को जब President Donald Trump ने announcement की एक national health emergency की तो उसके बाद जो stock market थी US की वो completely crash कर गी और जो different sectors है economy के उन पे बहुत बड़ा impact पढ़ा और इसके अंदर एक sector employment का भी है जिसको प्रडिक किया जा रहा है कि वो 20% जो है वो गिर जाएगा इसके लावा जो US का European countries से एक cut-off हमें नज़र आ रहा है चाहे वो trade की सूरत में चाहे वो communication की सूरत में हो इसका भी US को एक बहुत बड़ा impact पढ़ने वाला है और ना सिर्फ US बलके इसका impact European countries पर definitely पढ़ेगा जैसे कि आप जानते कि European countries epicenter बन चुक्या है Corona virus का तो इसकी वज़ा से उनकी economies पर बहुत बड़ा effect पढ़ा है Italy एक बहुत बड़ी example है जहाँ पर जो health system है वो completely collapse करता हुआ में नज़र आ रहा है क्यूंकि वहाँ पे जो facilities है वो कम पढ़गी है compared to the patients जो के Corona virus के सामने नज़र आ रहे है तो ये एक overall holistic impact जो है पूरी दुनिया के उपर पढ़ रहा है हम चाइना की बात करें तो चाइना ने अपनी इतनी सारी investment कर ली है इस pandemic को रोकने के लिए और उनकी इलाके के लिए अब success की नज़र आ रही है लेकिन जितनी investment की गई है उसकी वज़ा से उनकी भी different sectors के उपर एक बहुत बड़ा impact पढ़ा है और जो local businesses थे वो काफी ज़ादा मुतासिर हो रहे है अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में अभी क्योंकि spread जो है वो शुरू हुआ है और आने वाल दिनों में में नज़र आ रहे कि मजीद बढ़ता जाएगा तो obviously इसका impact जो है हमारी local economy पे और जो हमारे exports थे उन पे काफी ज़ादा पढ़ने वाला है इसी से मुतलिक Asian Development Bank ने भी एक report जारी किया है जिसके अंदर उन्होंने best or worst case scenarios के अंदर बताया कि पाकिस्तान के उपर किस किसम का economic impact पर सकता है मैं आपके साथ को statistics share करूंगा जो कि Asian Development Bank के है उन्होंने predict किया है कि पाकिस्तान की economy के अंदर in the best case scenario loss हो सकता है of 16.23 million on the agriculture and mining sectors इसके इलावा sustainable loss हो सकता है of 5.5 billion in the business trade and personal and public service और loss हो सकता है 5.54 in hotels and restaurants as well loss हो सकता है of 0.67 million on light and heavy manufacturing इसके इलावा भी जो उन्होंने एक और चीज जाहिर किया यह तो एक best case scenario था कि worst case scenario के अंदर पाकिस्तान की economy पर किस किसम का impact हो सकता है तो उन्होंने predict किया है कि overall जो worst case scenario के अंदर impact हो सकता है वो तक्रीबन 5 billion dollars का है तो इस situation में आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की economy completely collapse कर जाएगी और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर जो है उन्होंने एक public speech पी की और उसके उन्होंने बताया कि complete lockdown नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसकी बज़ा से जो local economy उस पे बहुत बड़ा impact पड़ेगा and he is also asking all these international organizations and countries as well कि Pakistan की जो debts है उनको खतम किया जग को write-off किया जाए ताकि Pakistan जो है वो इस pandemic से अपने full potential के साथ deal कर सके पाकिस्तान जिसकी economy already अपने पाउं पे आइस्ता इस्ता खड़ी हो रही थी उसके ओपर यह backlash इतना बड़ा हो सकता है कि शायर इससे हम recover ना कर पाएं तो इसलिए जरूरी है कि government इसको बहुत alert हो जाए और इसके साथ जो different sectors है वो भी alert हो जाए खास सोर पर जो local और small businesses हैं पाकिस्तान के अंदर उनकी उपर एक बहुत बड़ा impact आएगा इसकी वज़ा से और जो companies हैं और जो coming days so we all have to come together collectively to fight against this ताकि जो financial crisis हम face करने वाले इसको रोका जाए और इसके लिए government का बहुत बड़ा किदार होगा कि वह किस तरीके से इस pandemic को पहलने से रोकती है हमारे मुलके अंदर आने बले दिनों के अंदर हम expect कर सकते हैं कि हालात खराब होईंगे तो हमें भी अपने आपको prepare करना पड़ेगा कि हम as a society किस तरीके से contribute कर सकते हैं ताकि पाकिसान की ना सिर्फ economy को बचाया जा सकते हैं बलके जो हमारा different हमारे sectors हैं और जो हमारे different शोबों से सालोक रखने वाले लोग हैं उनके भी जो लाइवली हुड है उसको बचाया जा सके तो इस वस्ट इंसाइट इंट इंट ग्लोबल फाइनशल इंपक्त जो के इस वर दुनिया के अंदर face किया जा रहा है because of coronavirus और उमीद यही है कि यह चीज़े बेतर हो जाएंगी अगर आपको कोई information हमारे साथ share करनी है या आपको कोई question है तो आप हमें भेज सकते हैं on our different pages on Instagram, YouTube and Facebook और इसके लावा stay tuned to City2 TV and corona updates for any further information regarding coronavirus अगली दफार तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा Allah आपरस